इतनी स्वादिष्ट चटनी है कि आप देखते ही आपको मुंह में पानी तो आएगा ही आएगा, और जब खाएंगे ना तो आपका जी बार बार खाने को करेगा और बार बार बनाने को भी। तो चलिए देखिए रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मूंगफली के दाने भुने हुए और हरी मिर्च, उसे भी भून लेना है, और हरा धनिया और थोड़ा सा लहसुन। लहसुन अगर आप खाना पसंद करें तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। बिना लहसुन के भी ये चटनी बहुत स्वादिष्ट बनती है गाइस। अब इसमें डालेंगे हम एक सिक्रेट चीज़। तो चलिए जानते हैं क्या है सिक्रेट चीज़। तो वो है पिसा हुआ नारियल। इस पिसे हुए नारियल से गाइस इस चटनी में वो जान आएगी जिसे आप उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। जी हाँ, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और अब इसे हम पीस लेंगे। पीसने के बाद देखिए इस तरह से हमें पीस लेना है। थोड़ा सा पानी डाल डाल कर पीसिएगा और इसे हम इस एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो चलिए हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं इस तरह से। तो अब इसको आपको अगर गाढ़ी खाना पसंद है तो आप इसे गाढ़ा ही रहने दीजिए और थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा मतलब पानी लिक्विड सा, यानी ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली, तो इस तरह से थोड़ा सा पानी डालकर उसमें थोड़ा सा मिला दीजिए। तो ये ना ज़्यादा गाढ़ी होएगी ना ही ज़्यादा पानी। अब इसे भी हम निकाल लेंगे ढक्कन में की और इसको अच्छे से थोड़ा सा चम्मच से चला देंगे ताकि जो पानी हमने थोड़ा सा डाला है वो अच्छे से मिल जाए। अब इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। मैंने क्या किया है, इस तरह से एक बर्तन में तेल गरम कर लिया है और अच्छे से गर्म होने के बाद गैस को बंद कर दिया है। अब उसमें हम डालेंगे राई यानी सरसों के दाने और इसे अच्छे से तड़कने देना है। देखिए इस तरह से जब वो उड़ने लगे यानी थोड़ा सा फूटने लगे तब इसमें हम डालेंगे जीरा और थोड़ा सा डालेंगे हम करी पत्ता। अब इसको भी हम अच्छे से होने देंगे। थोड़ा सा करी पत्ता मिला दीजिए और इसे हम अब चटनी के अंदर डालेंगे। तो चलिए एक पकड़ की सहायता से पकड़ लेंगे और इस तरह से हम इसे चटनी के ऊपर मिलाएंगे और ये तड़का हमारा बिल्कुल तैयार है गाइस। तो देखिए इस तरह से मिला देंगे बिल्कुल ऐसे ही। देखिए कितनी मस्त लग रही है ना, लग नहीं रही है, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो देखिए इस तरह से चला देंगे और इसे हम मिला देंगे। अब इस चटनी को आप चाहे तो इडली के साथ, डोसे के साथ, पराठों के साथ, सैंडविच के साथ, जैसे चाहे वैसे खा सकते हैं। सादी रोटी के साथ भी खा सकते हैं, ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। जैसे अगर हमें जल्दी जल्दी फटाफट से कुछ बनाना हो तो हम इस तरह की चटनी, जैसे सब्जी नहीं हो घर के अंदर, तब भी हम इस तरह की चटनी बनाएंगे, रोटी के साथ खाएंगे। रोटी नहीं बनाना चाहते हो तो ब्रेड के साथ खा लीजिए, बहुत टेस्टी बनती है गाइस। एक एक बार ज़रूर बनाइएगा।
हाँ, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और घंटी को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको अगली वीडियो आसानी से मिले और ऐसे ही आसान recipes देखते रहिए। कोई सवाल हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।